नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अदिती प्रया आप देख रहे हैं HCN हम बात कर रहे हैं दिल्ली में भड़की हिंसा के बारे में नागरिता शंसोधन कानून का समर्थन करने वाले और विरोध करने वालों ने उत्तरपूर्वी दिल्ली को हिंसा की आग में जोग दिया है उत्तरपूर्वी दिल्ली के कई इलाकों में बीते तीन दिनों से जारी हिंसा में अब तक 20 लोगों की जान चली गई है जिसमें दो पुलिस कर्मी भी शामिल है रविवार से जारी हिंसा में अब तक 56 पुलिस कर्मी समेट 200 से अधिक लोग घायल हो गए है नौर्थ इस दिल्ली के जाफराबाद, मौजपूर, बाबरपूर और चानदबाग में लगातार हिंसा की वजह से पुलिस का कहना है कि तंग गलियों के कारण उन्हें कारवाई करने में परिशानी हो रही है लोगों के द्वारा आगजनी, लूट पार्ट, पत्राव और फाइरिंग भी की गई जिसके चलते अब सुप्रिम कोर्ट ने आदेश दिया है कि हिंसा फैलाने वाले और समाजिक तत्व को देखते ही सीधे गोली मार दिया जाए ऐसे में अब देखना यह होगा कि क्या दिल्ले पुलिस सुप्रिम कोर्ट के अनुसार कारवाई करेगी या हिंसा अभी और भड़केगी और बड़ा सवाल यह भी है कि दिल्ली में हिंसा का सिलसिला आखिर कब तक रुकेगा इस पथराओ के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे इस पर अपनी राय कमेंट वक्स में जरूर दे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले